हेलो व्यूवर्स, मैं Raj Kumar Soni, Indian Navy retired, एक बार फिर से आप सबका अपने चैनल Military Academy में स्वागत करता हूं। व्यूवर्स, आज का हमारा यह video Air Force adaptability test two के ऊपर है, जिसमें हम Reading passage के बारे में और Group Discussion के बारे में डिस्कशन करेंगे। व्यूवर्स, जैसा कि हम जानते हैं कि Air Force के रिटन एग्ज़ाम और फिजिकल फिटनेस टेस्ट को क्वालिफाई करने के बाद आप A T one adaptability test one that is situation reaction test और A T two adaptability test two जिसमें Reading passage और Group Discussion होता है, आप उसमें अपीयर होते हैं। व्यूवर्स, यह वीडियो न केवल Air Force के लिए बल्कि सर्विस सिलेक्शन बोर्ड इंटरव्यू जो कि National Defence Academy, Combined Defence Services, Air Force common admission test, technical entry scheme, university entry scheme etcetera exam में होता है। ये वीडियो आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम जो कि MBA दूसरे कॉलेजेस में एडमिशन के लिए भी हेल्पफुल होगा, साथ में दूसरी जॉब्स के लिए भी हेल्पफुल होगा। तो शुरू से लेके अंत तक देखिए, आपको बहुत ही बेहतर जानकारी मिलेगी। व्यूवर्स, इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें group discussion by Raj Kumar Soni, इसमें मैंने पार्ट वन में क्या होता है Group Discussion, क्या टिप्स हैं विथ पिक्चर्स के साथ मैंने एक्सप्लेन किया था। तो यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका यू आर एल मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, प्लीज़ नोट it down, या आप मेरे चैनल पे जा सकते हैं, वहाँ पे ये वीडियो मिलेगा। उस वीडियो को देखने के बाद इस यह वीडियो आपको और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। इनफैक्ट वो स्टार्टिंग पॉइंट है, ये वो इंट्रोडक्शन है जिसमें आपको कैसे अप्रोच होना चाहिए, क्या करना है, क्या नहीं करना है, उसमें डिटेल में ही मैंने वो इन्फॉर्मेशन दिया है आपको। तो इस वीडियो को देख के बाद आप इसको भी देख सकते हैं या इसके देखने के बाद आप उसको देख सकते हैं। तो जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन कि ये पार्ट वन भी Group Discussion के ऊपर बना हुआ है। ओके, सो मेरे बारे में, मैं Raj Kumar Soni, Uh, मैं English language, group discussion, physical fitness training and academic English का इंस्ट्रक्टर हूँ। मेरी career history two thousand four to two thousand nineteen Indian Navy service में भी इंस्ट्रक्शन देने को मौका मिला एंड रिटायरमेंट के बाद मेरी एकेडमी है Military Academy Ballia जो कि यूपी में है। मेरी अचीवमेंट, uh, मुझे वाइस एडमिरल जो नेवी का एक दूसरा सबसे हाईएस्ट रैंक है, उससे सर ने मुझे कमेंट किया था टू थाउजेंड ट्वेल्व में मेरी commitment, meritorious performance, professional competence के लिए। और टू थाउजेंड नाइनटीन दिसंबर में एक सौ पचास स्टूडेंट्स का एक सेमिनार मैंने किया था जिसका टॉपिक था opportunity for the girls in the arm forces. बहुत ही बेहतर सेमिनार था ये। सो, यह वीडियो का जो उद्देश्य है हमारा, so in a formal situation a candidate has to express his views on a particular topic. So this video will describe how to get qualified in reading passage and group discussion. जी हाँ, एक औपचारिक स्थिति में एक कैंडिडेट को क्या होता है, किसी विशेष समय पर किसी विशेष विषय पर क्या होता है, अपने विचार व्यक्त करने होते हैं। तो इस वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे एक पैसेज को पढ़ना है, आप उस पर अपनी बात रखेंगे, मेन पॉइंट्स को, और उस पैसेज के बाद जब Group Discussion होता है तो कैसे आप उसमें सफल हो सकते हैं, उन सारी चीज़ों पे हम चर्चा करेंगे।
ओके, तो ये कंटेंट क्या है, Reading passage की हम बात करेंगे eighty two, that is part one. जी हाँ, Adaptability Test two में दो पार्ट होते हैं। पहले पार्ट में जो Reading passage होता है और part टू में क्या होता है आपका Group Discussion होता है। तो हम पार्ट वन के बारे में बात करेंगे। जैसे ही पार्ट वन हो जाता है, पैसेज आपको दिया जाता है, तो उस पैसेज पे अपनी बात रखने से पहले, मेन पॉइंट को रखने से पहले आपको अपने आप को इंट्रोड्यूस करना होता है। उस इंट्रोडक्शन के ऊपर भी हम बात करेंगे। थर्ड पॉइंट क्या है, preparing for a group discussion. जी हाँ, कैसे तैयारी करना है Group Discussion के ऊपर, वो भी हम बात करेंगे। थर्ड पॉइंट है कि कैसे Group Discussion होता है। जी हाँ, ये मन में कंफ्यूजन आता होगा कि Group Discussion में क्या होता है। जो बिगनर्स है, जिनको आइडिया है वेरी गुड, जिनको नहीं आइडिया है उनको लिए ये काफ़ी हेल्पफुल होगा। और क्या वर्ड्स नॉर्मली Group Discussion में यूज होते हैं उसके बारे में भी हम बात करेंगे। फाइन, तो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो Adaptability Test two में क्या होता है आप जानते हैं, Reading passage, पैसेज को पढ़ना होता है। तो हम शुरू करेंगे। जैसे क्या होगा, एक आपको ए फोर साइज़ के पेपर में, एक ए फोर शीट के पेपर में एक आपको एक टॉपिक दे दिया जाएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं इम्पैक्ट ऑफ स्मार्टफोन। तो यहाँ पे मैंने ये खरगोश का फिगर इसलिए डाला है कि देखिए कितना जल्दी पढ़ के आपको उसमें जो की पॉइंट है वो आ, निकाल के की पॉइंट को, उसको कुछ पॉइंट्स को एक अच्छे ऑर्डर में अरेंज करके फिर सिंपल सेंटेंस में बता देना है। ओके, सो ये जो पैसेज है उसके में आपका अप्रोच क्या होना चाहिए। जी हाँ, फाइंडिंग आउट मेन आइडियाज। आपको जो पैसेज है उसका मेन आइडिया को फाइंड आउट करना है। दूसरा क्या करना है, arrange the points in an order, memorize, speak in a simple sentence. जी हाँ, पहले तो जो आपने जो मेन पॉइंट है वो आपको मेन आइडियाज आपने निकाल लिया। ओके, उस आइडिया को निकालने के बाद क्या हुआ, वो सारे जो पॉइंट्स है जैसा कि आप देख रहे हैं इस इम्पैक्ट ऑफ स्मार्टफोन जो है इसमें one two three four five लगभग फाइव पैराग्राफ है। तो क्या करना है, उसको आप एक सीक्वेंस में यहाँ इसमें ये है इसमें ये, उसको एक अरेंज कर लेंगे। फिर मेमोराइज करना है क्योंकि ये जो शीट ऑफ पेपर है वो आपसे ले लिया जाएगा। ओके, और बाद में आपको इम्पैक्ट ऑफ स्मार्टफोन के ऊपर बोला जाएगा बात रखने के लिए। ओके, मिनिमम थ्री मिनट, ये स्टैंडर्ड समय है किसी भी एक्सटेम्पोर में, किसी भी डिस्कशन में कि जब एक कैंडिडेट को स्टेज पे या डिबेट के लिए या डिस्कशन के लिए बुलाते हैं या स्पीच देने को बुलाते हैं तो एक स्टैंडर्ड समय होता है कि तीन मिनट में आप अपनी बात रख सकते हैं। किसी भी कॉम्पिटिशन में यही होता है। यहाँ पर भी वही है कि तीन मिनट आपको बोला जाएगा। फाइव मिनट्स के लिए वो शीट ऑफ पेपर देंगे आपको, उसमें आप तीन साढ़े तीन मिनट को आप पढ़िए, ये आपके ऊपर है। फिर आप एक डेढ़ मिनट में अपना जो पॉइंट है उसको अरेंज कीजिए, मेमोराइज कर लीजिए, फिर उसके बाद सिंपल सेंटेंस बना लीजिए। फिर बाद में वो फाइव मिनट्स के बाद वो आपसे पेपर ले लिया जाएगा और फिर आप अपनी बात रखेंगे। सो, यही चीज़ है कि आपने जब पैसेज पढ़ा तो आप मेन आइडियाज़ निकालेंगे, उसके बाद पॉइंट्स उसमें है एक ऑर्डर में एक क्रम में सजाएंगे, उसको मेमोराइज करेंगे, फिर सिंपल सेंटेंस में बोल देंगे। बहुत सिंपल है, हम आगे बढ़ेंगे, अच्छा लगेगा आपको। सो, और क्या करना है आपको, पैसेज में टाइटल पढ़िए। जैसा कि आप देख रहे हैं इस पैसेज का टाइटल क्या है, read the this impact of smartphone. तो जब आप इम्पैक्ट ऑफ स्मार्टफोन पढ़ते हैं तो आपको मन में क्लियर हो जाता है कि हाँ ये टॉपिक स्मार्टफोन के बारे में है। थोड़ी बहुत चीज़ें पहले से जो मालूम है वो अपने आप आ जाती हैं और बाकी जो चीज़ें हैं वो आपको कंटेंट यहाँ से मिल ही जाएगा। ओके, So read the first sentence and the last sentence. यदि कोई टॉपिक यदि लग रहा है कि टफ है, नहीं समझ में आ रहा है, तो फर्स्ट सेंटेंस और लास्ट सेंटेंस में भी आपको एक कंक्लूजन मिल जाता है एक तरह से। इनफैक्ट ये कॉम्प्रिहेंशन का भी एक ट्रिक है कि आपको फर्स्ट पैसेज आपका टाइटल पढ़ के, पहली लाइन पढ़ के, अंतिम लाइन पढ़ के कुछ आइडिया लग जाता है। ओके, तो ये हेल्पफुल होगा आपको पैसेज में अपनी बात रखने में, पैसेज को पढ़ने के बाद। ओके, क्या नहीं करना है? जी हाँ, मैंने एग्जाम्पल तो दिया आपको, यहाँ पे ये बात इसलिए रखा गया क्रॉस का जो चिन्ह है क्योंकि आपको नहीं करना है, क्योंकि don't waste time to understand difficult word. जी हाँ, कई बार ऐसा होता है कि आपको टफ वर्ड ज़्यादा समझ में नहीं आते हैं, तो आपको ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करना है वहाँ पे। एंड रिमेंबर कि ये आपको पैसेज का एक्सरसाइज नहीं है ये कि एक एक चीज़ें पूछी जाएंगी कि क्या है नहीं है, नहीं, आपको जस्ट मेन पॉइंट वहाँ पे सिंपल सेंटेंसेज में बना के रख देना है। ओके ओके सो ये चीज़ें ध्यान रखना है आपको कि डिफिकल्ट वर्ड्स में आपको समय बर्बाद नहीं करना है, और ये एक कॉम्प्रिहेंशन का या पैसेज का एक्सरसाइज नहीं है जिसमें आपसे क्वेश्चन आंसर पूछे जाने वाले हैं। क्या है, मेन पॉइंट आपको बताना है। तो आप ये पैसेज तो आपने पढ़ लिया, आपसे शीट ऑफ पेपर ले लिया गया, फिर क्या होगा, अपना इंट्रोडक्शन देना है आपको, अपना परिचय देना है अपनी बात रखने से पहले। तो कैसे परिचय देंगे और क्या क्या बातें कंसीडर रखना है करना है आपको। जी हाँ, ग्रीटिंग कर दें, जैसे मैंने कहा आपको हेलो गाइज, हेलो व्यूवर्स, वैसे ही आपको भी वहाँ पे ग्रीटिंग करना है डिपेंडिंग अप टू समय के अनुसार। मॉर्निंग है तो good morning everyone, good morning friends, hello gentleman, hello friends etcetera बोल सकते हैं। उसके बाद अपना नाम, कहाँ से हैं आप, अभी क्या कर रहे हैं, पढ़ाई क्या कर रहे हैं, फैमिली बैकग्राउंड में मम्मी पापा क्या करते हैं, भाई बहन क्या करते हैं, आपकी हॉबी क्या है, जी हाँ, खाली समय में क्या करते हैं। बेसिकली इंट्रोडक्शन मतलब क्या कि आपको थोड़े बहुत कैंडिडेट जाने कि हाँ ये जो साहब हैं ये कहाँ से आए हैं, क्या नाम है इनका और इनके फैमिली बैकग्राउंड क्या है, इनकी हॉबी क्या है, थोड़ी बहुत जनरल इन्फॉर्मेशन। आप अपनी स्ट्रेंथ, अपनी ताकत बता सकते हैं, अपनी उपलब्धियां बता सकते हैं कि कुछ बड़ा काम आपने किया है तो। Okay, depending up to your comfort level. So ये मैंने एक बनाया है आपके लिए जिसको आप कहें तो रट लीजिए। जी हाँ, बहुत ज़्यादा कहीं पे आपको नेट पे बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, यूट्यूब पे मिलेंगे कि my self so on so नहीं बोलना है, ये नहीं बोलना है। आप अपने तरीके से एक सिंपल एक इंट्रोडक्शन रेडी कीजिए और उसको बाई हार्ट कर लीजिए। आपके सीनियर्स, आपके टीचर्स, आपके रिलेटिव्स, कोई भी पूछता है introduce yourself, सो आप बताइए सीधा, hello friends, my name is so and so, या you can tell, अपना नाम लिखिए, hello friends, my name is Sohan Gupta, I am from Ballia, Uttar Pradesh, I am in B A first year, second year, third year, whatever. My father is a farmer or a serviceman or a businessman, and my mother is a homemaker or a you know, teacher, whatever. I have one elder brother who is serving in the Indian Navy or Air Force. I have one younger sister who is studying in class ninth, tenth, twelfth, B S c, whatever. My hobbies are playing cricket and hanging out with friends. जो भी आपकी hobby है, watching movies, watching cricket, playing cricket, et cetera.
I am a self motivated person and want to serve the nation by joining the air force. जी हाँ, आप अपनी तरीके से आप अपनी जो स्ट्रेंथ है, अपनी अचीवमेंट है बता सकते हैं। आप ये लाइन कहते हैं कि हाँ, चूंकि आप Air Force के बयासी में अपीयर हो रहे हैं, इसका मतलब आप Air Force ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आप ये लाइन कह सकते हैं कि yes I want to serve the nation by joining the air force. So it will make a good impact. Rest up to you, यदि आप नहीं कुछ और कहना चाहते हैं, बट इंटेंशन क्या है, एक इंट्रोडक्शन में आपके बारे में आपके जो फ्रेंड्स हैं, वहाँ पे जो मौजूद लोग हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, वो जाने कि क्या है, कौन है आप। ओके, तो आप, मेरी सलाह यह है कि आप अपना एक इंट्रोडक्शन बना के उसको बाय हार्ट कर लीजिए, ताकि किसी तरह का कोई कन्फ्यूज़न नहीं हो कि पहले मम्मी के बारे में बोलना है कि पिताजी के बारे में बोलना है, पहले भाई के बारे में बोलना है। नहीं, जबान पे होना चाहिए, ये बेसिक चीज़ें हैं आपको। ओके, या सो हमने अभी ये ऑलरेडी कवर किया कि पैसेज आपको दे दिया गया, आपने पैसेज पढ़ लिया, पैसेज पढ़ने के बाद आपने अपने आप को इंट्रोड्यूस किया, पैसेज शीट ऑफ पेपर आपसे ले लिया गया, आपसे कहा गया कि हाँ आप अपनी बात रखिए। तो अपनी बात रखने से पहले आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करेंगे, इंट्रोडक्शन में क्या बोलना है वो मैंने बताया आपको। अब हम पैसेज के बारे में बात करें, तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि पैसेज में आपका ये ये अप्रोच होना चाहिए, main idea, title, first sentence, last sentence और पॉइंट को एक ऑर्डर में सिंपल सेंटेंस में बोल देना है। तो ये टोटल जो चीज़ें थी वो किससे थी, पैसेज के ऊपर। यदि हम एक एक एक्सरसाइज करें, सेम उसी चीज़ को मैंने एक आपके लिए यहाँ पे रखा है एक्सरसाइज के लिए, तो देखिए सेम ये चीज़ें हैं। तो यदि मैं इसको डिटेल में बड़े में मैंने यहाँ पे प्रोजेक्ट किया है, एक बार पढ़ते हैं स्मार्टफोन के बारे में। So almost all of us are using smartphone in our daily life. सही बात है, सब लोग यूज कर रहे हैं। Smartphone is one of the mobile devices which allows us to share information like text, document, picture, video etcetera. एकदम सही बात है, स्मार्टफोन से हम क्या करते हैं, ये हम शेयर करते हैं, टेक्स्ट हो गया, डॉक्यूमेंट हो गया, पिक्चर, वीडियो एटसेट्रा। जी हाँ, it is a great source of entertainment too, बहुत बढ़िया साधन है मनोरंजन का। It has enabled us to perform multiple task at the same time, हमें बहुत योग्य बना दिया है कि हम कई सारे काम एक समय कर लें। Even though we are far away like on train, bus etcetera, we are still in touch with our family members and friend. जी हाँ, बहुत सही बात है, यदि हम ट्रेन में भी हैं, बस में हैं, तो भी क्या है, अपने दोस्त, साथी, रिलेटिव्स के साथ हम जुड़े रहते हैं स्मार्टफोन की बदौलत। Due to this smartphone, online shopping and other internet based businesses have taken a significant leap in the industry. इस स्मार्टफोन की बदौलत ऑनलाइन शॉपिंग जो है या इंटरनेट बेस्ड पे जो बिजनेसेस हैं क्या है, बहुत ज़्यादा उछाल लिया है, बढ़िया परफॉर्मेंस हो रहा है उनका। In other words, it's very difficult to imagine our life without the smartphone. दूसरे शब्दों में स्मार्टफोन के बिना ज़िंदगी कोई उम्मीद करना, बढ़िया ज़िंदगी की, कंफर्टेबल ज़िंदगी की उम्मीद करना मुश्किल है।
If we assess the positive impact of smartphone in our society, we find that it has affected business and socialization. जी हाँ, यदि हम पॉजिटिव इम्पैक्ट की बात करें तो बिजनेस को इसने प्रभावित किया है और हमारा जो सोशलाइजेशन है, जो समाजीकरण है, समाज में हम कैसे रहते हैं, उसको भी काफ़ी प्रभावित किया है। The number of its users is increasing rapidly and it will continue to grow. देख रहे हैं आप, सबके पास स्मार्टफोन है, छोटे से लेके बड़े तक, रिक्शा वाला, ठेला वाला, हर किसी के पास, खेत में है कोई काम कर रहे हैं, जो भी मजदूरों के पास भी स्मार्टफोन है। ओके, तो क्या हुआ है, और इसके जो यूजर्स हैं बढ़ते जा रहे हैं। इवन एक एक घर में आपको तीन तीन चार चार पाँच पाँच जितने मेंबर हैं लगभग उतने मोबाइल मिलेंगे आपको, स्मार्टफोन मिलेंगे। Yes, okay. Business men prefer to have a smartphone to keep connected with their client. जी हाँ, बिजनेसमैन, व्यापारी लोग स्मार्टफोन रखना पसंद करते हैं अपने क्लाइंट से जुड़े रहने के लिए, चेकिंग ईमेल्स, ईमेल को चेक करने के लिए, and browsing even though they are travelling, और ब्राउज करने के लिए जब भी आप वो ट्रैवल कर रहे हैं तो भी। ओके, आप वो देख सकते हैं क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। So today we are able to connect to our friends through social networking websites like WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram etcetera. सबके पास है ये अकाउंट, ये सब, एटलीस्ट व्हाट्सएप तो होगा ही, फेसबुक होगा ही। तो हम सब सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स के थ्रू इस स्मार्टफोन की बदौलत और जुड़ चुके हैं बेहतर तरीके से। Almost all time through smartphone. जी हाँ, पूरे समय में लगभग। Okay, so smartphone has definitely made our lives much more convenient in many ways. Smartphone ने क्या किया है, कई तरीके से हमारी ज़िंदगी को काफ़ी कंफर्टेबल बना दिया है। It has negative impact too. जी हाँ, यहीं पे कैच है, इसका नेगेटिव इम्पैक्ट भी है, गलत प्रभाव भी है, इसका रिजल्ट भी है। क्या? It has change the way of interaction. जी हाँ, इसने क्या किया है, जो इंटरेक्शन होता है, जो मिलन होता है, जो एक दूसरे से बातचीत होती है, उसका तरीका ही बदल दिया है। We are losing face to face contact. हमारा फेस टू फेस जो कॉन्टैक्ट है वो क्या हुआ है, वो लगभग ख़त्म होता जा रहा है। Smartphone also emits radiation which is very harmful to health. जी हाँ, स्मार्टफोन क्या कर रहा है, रेडिएशन को एमिट करता है, निकालता है, रेडिएशन होता है जो क्या होता है, हेल्थ के लिए काफ़ी नुकसानदायक है। This leads to various types of disease. क्या है, वेरियस टाइप्स ऑफ डिजीज होते हैं, हो जाते हैं, मालूम होगा आपको। ओके, यही वजह है कि बोलते हैं सोते समय आप मोबाइल को कम बहुत कुछ दूर रखिए, कमरे में दूर रखिए, साथ में सिर के पास नहीं रखना है, अदरवाइज नींद अच्छी नहीं आती, क्योंकि इस रेडिएशन की वजह से बहुत सारे डिजीज़ होते हैं। Okay, neuro disease, mental disease etcetera. So this is the reason carrying smartphone is not allowed in some hospital, airplanes etcetera as it may affect the devices and systems with its radiation. जी हाँ, यही वजह है कि स्मार्टफोन जो है कई सारे हॉस्पिटल में, एयरप्लेन्स में अलाउ नहीं होता है, क्योंकि जहाँ पे हॉस्पिटल में कई तरह के इक्विपमेंट है, डिवाइसेज हैं, प्लेन्स में कई तरह की डिवाइसेज हैं, इक्विपमेंट्स है, तो क्या होता है उसका रेडिएशन उसकी अफेक्ट करता है उसकी एफिशिएंसी को, इवन गलत रिपोर्ट भी आ सकते हैं। ओके, सो इसलिए स्मार्टफोन बैन है कई जगह।
Online criminal uses smartphone to exchange sexual material. जी हाँ, ऑनलाइन क्रिमिनल जो है वो एक्सचेंज करते हैं सेक्सुअल मटेरियल को भी। In this type of crime the majority of victims are teenage boys and girl. जी हाँ, यंगस्टर जो हैं, लड़के और लड़कियां, इसमें ज़्यादा इसके विक्टिम हैं। Teenage students and adults too have become addicted to the smartphone. ये आप जानते ही हैं आजकल के युवाओं में जो स्मार्टफोन की जो लत है, और युवा क्या वयस्कों में भी, एडल्ट में भी एक बहुत ही लत लग गई है, एडिक्टेड हो गए हैं ये। Overall, after assessing the positive and negative impacts of the smartphone, we find that this device may be very useful if we use it responsibly and do not get addicted to this. Simple सी बात है, यदि हम अच्छे तरीके से इसको यूज करेंगे, रिस्पॉन्सिबल तरीके से यूज करेंगे, तो स्मार्टफोन जो है ओवरऑल क्या है, फ़ायदेमंद है, यदि हमको सही तरीके से यूज करने आना चाहिए। तो ये रहा हमारा पूरा पैसेज। यदि हम भाई साहब यदि हम इस पूरे पैसेज की बात करें तो आप गौर करेंगे कि इसमें जो मेन पॉइंट्स क्या आएंगे, ये पूरा पैसेज बाएं साइड में आप देख रहे हैं, दाहिने साइड में ये इसका मेन पॉइंट, तो आप निकाल सकते हैं। पहला क्या हो सकता है, smartphone is very important in our daily life, very simple. It has many uses, क्योंकि शुरू में उसके यूज़ की बात की गई है। It has many uses, for example video call, entertainment, education, online shopping, banking transaction etcetera. Yes. Third, it is very difficult to imagine life without smartphone. Fine. When then business and socialization has been changed significantly. सही बात है। Social networking sites are a revolution. या सो ये जो चीज़ें थी वो क्या थी, ये जो चीज़ें हैं क्या है, एक पॉइंट आपने कुछ मेजर पॉइंट उसमें से निकाले, कुछ और पॉइंट है। स्मार्टफोन हैज़ मेनी एडवांटेजेस, जो कि ऊपर बात हुई है। Smartphone has disadvantages too, yes, उसके नुकसान भी हैं। Disease due to radiation, security issues, cyber crime, distraction in youth. देख रहे हैं कितनी प्रॉब्लम है क्योंकि इसमें बात की गई है। सिक्योरिटी इश्यूज भी है, जी हाँ, आजकल ऑनलाइन फ्रॉड होता है, बैंक से ट्रांजेक्शन कर लिया जाता है, मोबाइल की पासवर्ड, पीसी में लॉगिन करके आपके पर्सनल डेटा, प्राइवेसी, सारी चीज़ें बहुत खतरे में हैं इस स्मार्टफोन की वजह से, इस ऑनलाइन जो साइबर सिक्योरिटी जो पार्ट है उसकी वजह से। साइबर क्राइम बढ़ गया है जी, डिस्ट्रैक्शन काफ़ी यूथ में हो रहा है, कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं एक विषय पे। ओके, स्मार्टफोन की करने कुछ जाते हैं, जाएंगे डिक्शनरी में मीनिंग खोजने के लिए, लेकिन साथ में कहीं कुछ और पॉपअप आ जाता है तो बस वहीं पे आगे बढ़ते जाते हैं, और एक बार जब खोलते हैं तो कुछ और इंटरेस्टिंग कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें आती जाती है और फिर उसी में समय निकल जाता है। Okay, so overall it's a good device if we use use it responsibly. यदि हम इसको बेहतर तरीके से, रिस्पॉन्सिबल तरीके से यूज करें तो क्या होगा, बढ़िया डिवाइस है। तो ये आपने गौर किया, ये जो दोनों पैसेज है, ये पैसेज जो पूरा है उसका मैंने लगभग पाँच और पाँच नौ आठ नौ लाइन में मैंने एक की पॉइंट आपके लिए बना दिया। तो ये यही अप्रोच रखना है आपको, जो की पॉइंट है, की पॉइंट कैसे लेना है वो भी मैंने बताया था आपको।
टाइटल पढ़िए, पहली लाइन पढ़िए, मेन आइडिया निकालिए, लास्ट लाइन पढ़िए और उसको एक अच्छे तरीके से सजा के एक क्रम में मेमोराइज करके फिर बाद में उसको बोल दीजिए सिंपल लाइंस में। ओके, सो मुझे उम्मीद है बहुत अच्छा करेंगे। तो ये तो था Reading passage के बारे में। अब हम बात करेंगे Group Discussion के बारे में। आप देख रहे हैं अब एक कोट से मैंने शुरू किया है, ये रैंडल बोर्न का एक कोट है जो कि अमेरिकन ऑथर हैं। A good discussion increases the dimension of everyone who takes part. जी हाँ, एक अच्छे डिस्कशन में क्या होता है, जो जो उस डिस्कशन में भाग लेते हैं सबका जो नॉलेज है, जो ज्ञान है, जो समझदारी है वो बढ़ती है, कुछ नया जानने को मिलता है। तो आप यही एटीट्यूड रखेंगे कि Group Discussion में आप कुछ सीखने जा रहे हैं, आप कुछ बताने जा रहे हैं और एक कुछ बढ़िया रिजल्ट होके आएगा, न कि केवल जीतना है हमको। क्या करना है हमको, हमको कुछ डिस्कशन का रिजल्ट तो बाद में हमको सुनाया जाएगा, लेकिन जो टॉपिक दिया गया है उस पर हम कुछ डिस्कशन करके कुछ फ्रूटफुल एक कंक्लूजन पे आएंगे, कुछ नया जानेंगे, कुछ नया बताएंगे, जो भी अपना नॉलेज है। फाइन। सो तैयारी कैसे करना है GD का, एक अच्छी चीज़, ओके लीजिए बताते हैं। सो क्या करना है, ये मैं बात अपने हर वीडियो में कहता हूँ, पॉजिटिव अप्रोच। एक हिंदी स्पीकिंग लड़के के लिए जिसका गांव से है, जिसका इंग्लिश में उतना एक्सपोजर नहीं है, इंग्लिश कमज़ोर है, उसके लिए मन में होगा कि भाई साहब GD में कैसे परफॉर्म करेंगे, ये तो जब से GD आया है इक्यासी, बयासी, ये तो और काम बढ़ गया Air Force में। जी नहीं, ऐसे नहीं सोचना है आपको, आप बेहतर हो रहे हैं, आप सीखेंगे और बेहतर होंगे। तो क्या अप्रोच रखना है कि मैं GD में अच्छा करूँगा, मैं GD में सफल होऊंगा। सिंपल बात। सामने अभिनंदन सर हैं इधर, ओके, आप Air Force ज्वाइन करने वाले हैं तो जोश से उत्साह से तैयारी कीजिए, इस मुस्कुराते हुए कीजिए। हाँ, कहते हैं कई बार रास्ते जो हैं वो मंजिल से ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। व्यूवर्स, ये हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम है, आप इस अपने इस पीरियड को एंजॉय कीजिए, अच्छे से पढ़िए, जोश से पढ़िए और बाद में अपना जो ड्रीम है उसको पूरा कीजिए। सो पॉजिटिव अप्रोच से आपको Group Discussion की तैयारी शुरू करनी है। क्या करना है? जी हाँ, इम्प्रूव your vocabulary. जी हाँ, अपने शब्दकोशों को आप बेहतर करेंगे। क्या करेंगे? रीड मोर, जितना ज़्यादा पढ़ेंगे आप, वो भले न्यूज़पेपर हो, करंट अफेयर्स हो, सोशल प्रॉब्लम्स के ऊपर हो, स्पोर्ट्स के ऊपर हो, इंपॉर्टेंट डेटा एटसेट्रा, ये आप चीज़ें जितनी ज़्यादा पढ़ेंगे उतना ही ज़्यादा आपको नॉलेज रहेगा, आपके पास सफिशिएंट डेटा रहेगा अपनी बात रखने के लिए, डिस्कशन में अपनी बात को बेहतर तरीके से प्रूफ के साथ बताने के लिए। And you can start with your favourite topic. जी हाँ, यदि आप न्यूज़पेपर, मैगजीन एटसेट्रा पढ़ रहे हैं, कोई आप और लिटरेचर पढ़ रहे हैं, कुछ डेटा पढ़ रहे हैं, सोशल प्रॉब्लम के बारे में पढ़ रहे हैं, तो क्या कर सकते हैं आप आप अपने फेवरेट टॉपिक से शुरू करते हैं, कर सकते हैं। वो टॉपिक आपका स्पोर्ट्स हो सकता है, वो बॉलीवुड की हो सकती है, या और किस कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक हो सकता है। मकसद ये है कि जितना पढ़ेंगे बेहतर पढ़ें, रेलिवेंट चीज़ें पढ़ें जो आपको डिस्कशन में हेल्पफुल होगा, क्योंकि समय कम होगा तो थोड़ा प्रेशर होगा एक तरह से। ओके, ये जब आप, मैंने फेवरेट टॉपिक इसलिए कहा है कि एक बार जब आप पढ़ना शुरू करेंगे तो आदतों में शुमार हो जाएगा, जब आदत में शुमार हो जाएगा तो फिर आप टफ टफ चीज़ें भी, कॉम्प्लेक्स चीज़ें भी आप आसानी से आर्टिकल को पढ़ सकते हैं। ओके, और क्या करना है, keep knowledge on numerous topic. ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं।
आपको क्या करना है, न्यूमरस टॉपिक्स के ऊपर, कई सारे टॉपिक्स के ऊपर थोड़ा थोड़ा ज्ञान रखना है या जितना ज़्यादा हो सके, क्योंकि जब वैरायटीज ऑफ टॉपिक के ऊपर आपके पास ज्ञान रहेगा तो काफ़ी डिस्कशन में हेल्पफुल होगा, क्योंकि आप डेटा के साथ उसको सपोर्ट कर सकते हैं, बैकअप दे सकते हैं कि जी हाँ ये नहीं ये है। ओके, और क्या करना है, हाँ ये है prepare a script and start speaking in English using it. English speaking की आदत तो डालनी पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल आप एक स्क्रिप्ट जैसे मैंने आपके लिए रेडी किया था इम्पैक्ट ऑफ स्मार्टफोन, वैसे आप भी कोई टॉपिक पे या इस टॉपिक पे एक स्क्रिप्ट रेडी कीजिए और उस स्क्रिप्ट को लेके आप इंग्लिश में बोलिए। जब एक आप हैबिट डालेंगे इंग्लिश स्पीकिंग की तो क्या होगा, वो बेहतर होगा। एंड ये ध्यान रखिए कि आप बोलते समय लाउडली बोलेंगे ताकि सामने वाले को अच्छे से समझ में आए और साफ बोलेंगे। नॉर्मली क्या होता है, हम बहुत ज़्यादा तेज़ बोलते हैं, तो लाउडली का मतलब ये नहीं है कि अने वो लगे शोर है, शोर नहीं लगना चाहिए, लेकिन हाँ लाउडली मतलब सुनने में समस्या नहीं हो, और क्लियरली मतलब साफ सुथरे से अच्छे तरीके से अपनी बात क्लियर स्पष्ट तरीके से बोल दें। और जब आप लाउडली, क्लियरली और इंग्लिश स्पीकिंग की हैबिट डालते हैं तो आपकी ये कम्युनिकेशन स्किल और फ्लुएंसी को भी बेहतर करेगा। और जब ये पूरी चीज़ें होंगी तो क्या होगा, आप बेहतर करेंगे। और ये ध्यान रखें कि नॉर्मली मैंने अपने कैंडिडेट्स को देखा है कि हिंदी बोलने की हमें आदत है, जब हम क्लास में इंग्लिश बोलते हैं या इंट्रोडक्शन देते हैं या किसी नॉर्मल एक बात कहना होता है तो हमारी सांस फूलने लगती है, दिल की धड़कनें बढ़ जाती हैं, आवाज़ के टोन पे कंट्रोल नहीं रहता है। जी फ्रेंड्स, आपको ऐसा नहीं करना है। ओके, क्या करना है आपको, जब आप बोले इंग्लिश में, शुरुआत में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा, but later on it will become your habit, आप नेचुरल हो जाएंगे, बेहतर हो जाएंगे और बेहतर होंगे। ओके, सो क्या करना है, इंग्लिश स्पीकिंग की हैबिट डालनी है, लाउडली और क्लियरली बोलना है। ये दोनों चीज़ें आपकी कम्युनिकेशन स्किल और फ्लुएंसी को बेहतर करेंगी। और इन सारी चीज़ों करते समय क्या करना है, आपके अपने टोन को ध्यान रखना है, आपको अपना काम रहना है, शांत रहना है बोलते समय। लगे आपकी बॉडी, आपकी जो टंग है आपके कंट्रोल में होनी चाहिए। ओके, और क्या कर सकते हैं आप बेहतर करने के लिए, आप English news channel, debate, interview, documentary, movie etcetera देख सकते हैं। डॉक्यूमेंट्री क्या है, आपने देखा होगा सचिन के ऊपर डॉक्यूमेंट्री बना, तो उसमें क्या होता है, पिक्चर्स के ऊपर, इंटरव्यूज़ के द्वारा लोगों से बातचीत करके कुछ एक रियल घटना के ऊपर एक तथ्य, एक फैक्चुअल रिपोर्ट देते हैं कि हाँ ये है सच्चाई। तो डॉक्यूमेंट्री में क्या होता है, आप इंग्लिश डॉक्यूमेंट्री देख सकते हैं या हिंदी डॉक्यूमेंट्री देख सकते हैं। ये ओवरऑल आपकी जो डिफरेंट टॉपिक के ऊपर जो नॉलेज है उसको डेवलप करेगा। और मेरा फेवरेट है इंग्लिश न्यूज़ चैनल और डिबेट देखना। ओके, तो आप कुछ भी जो आपके पास सुविधाएं हैं उसके अनुसार आप ये चीज़ें कर सकते हैं। Group Discussion होता कैसे है, ये तस्वीर में आप देख रहे हैं, ऐसे मैंने एक डिस्कशन, ये भी एक पार्ट है डिस्कशन का जिसमें सर कुछ बता रहे हैं और बाकी सब लोग सुन रहे हैं, वो भी अपनी बात रखेंगे। तो होता क्या है, ये जो Air Force का Group Discussion है, जी हाँ, ग्रुप टेस्टिंग ऑफिसर आएंगे या जो ऑब्जर्वर हैं वो आएंगे। जो ग्रुप को टेस्ट करते हैं उसको ग्रुप टेस्टिंग ऑफिसर बोलते हैं। नॉर्मली जी टी ओ ये एस एस बी में सर्विस सिलेक्शन बोर्ड का एक टर्म है जी टी ओ, तो वहाँ पे आपको जी टी ओ मिल सकते हैं। जो भी ऑफिसर हैं, जो स्टाफ है, जो कंडक्ट करा रहे हैं या ऑब्जर्वर बोल सकते हैं, वो क्या करेंगे, वो आपके पास आके टॉपिक के बारे में बताएंगे और फिर चले जाएंगे या कहीं पीछे से कहीं ऑब्जर्व करेंगे। फिर क्या होगा, कैंडिडेट को एक्शन में आना होता है, भाई टॉपिक तो मिल गया कि हम आपको इम्पैक्ट ऑफ स्मार्टफोन के ऊपर डिस्कशन करना है। फिर क्या होगा, मूव हुआ, डिस्कशन शुरू होगा, डिस्कशन शुरू होने के बाद डिस्कशन खत्म होगा, फिर फाइनल टास्क क्या होगा, जी टी ओ या ऑब्जर्वर का वो अपना बात आके आपको जो रिजल्ट बताना है, क्या इंस्ट्रक्शन है वो सुना देंगे। तो फाइनली Group Discussion में यही होगा कि ऑफिसर का आना, ब्रीफ करना, कैंडिडेट का थोड़ा बहुत हल्ला गुल्ला शोरगुल हो सकता है, या कोई लीड लेके उसको इनिशिएटिव लेके ग्रुप को बोलेगा कि हाँ जेंटलमैन let's start discussion, फिर डिस्कशन शुरू होगा, फिर फिनिश होगा, फिर फाइनली वो जी टी ओ आपको बताएंगे। तो ये पूरा ये सीक्वेंस होगा Group Discussion के ऊपर। कुछ वर्ड्स हैं जो नॉर्मली ज़्यादा यूज होते हैं और आपको ज़्यादा यूज कर सकते हैं आप। तो ये जो वर्ड्स हैं उसको मैंने एक जगह यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे मैं बता रहा हूँ क्या बोल सकते हैं नॉर्मली। जैसे मैंने कहा हेलो व्यूवर्स, वैसे आप बोल सकते हैं dear friends, gentleman, chest number two, candidate number two, जो भी आपको कन्वीनियंट लगे एक रिस्पेक्ट वाली एड्रेस आप दे सकते हैं। Okay, so may I have your kind attention, क्या मैं आपका ध्यान ले सकता हूँ अपनी बात कहने से पहले। Would you lend me your ears, ये would you lend me your ears क्या है, एक ईडियम है। इसका मतलब क्या है कि आप अपना कान उधार देंगे, तो कान उधार तो कोई देगा नहीं, क्या करेंगे आप मेरी बात सुनेंगे, आप मेरी बात सुनने का कष्ट करेंगे, ये मीनिंग हुआ would you lend me your ears. तो कृपया मेरी बात सुनेंगे। I want to submit, मैं बताना चाहता हूँ, मैं ये बात पेश करना चाहता हूँ, आप कुछ भी बोल सकते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं, ये जो चार लाइनें हैं या इस तरह की कुछ और जो लाइंस हैं वो आपको GD के स्टार्ट में ज़रूरत पड़ेगी, आप देख सकते हैं। ओके, ड्यूरिंग GD क्या कहना है, I am agree, यदि आप सहमत है किसी कैंडिडेट से, I am agree with chest number four और candidate number two, whatever that is right, please go ahead, आगे बोलिए। आप दूसरे को इनकरेज भी कर सकते हैं। I want to add, आप खुद उसमें कुछ और बात ऐड करना चाहते हैं, अपने पॉइंट को ऐड करना चाहते हैं, तो ये लाइन्स आप बोल सकते हैं। और यदि आप सहमत नहीं हैं तो क्या कर सकते हैं, I am different from chest number two, मैं आपसे सहमत नहीं हूँ, मैं आपसे कुछ अलग कहना चाहता हूँ। I am not agree with chest number three, candidate number three. Okay, आप ऐसे बोल सकते हैं कि मैं नहीं सहमत हूँ, मैं ये कहना चाहता हूँ। Let us take it this way, ले आइए हम इस तरफ बात को ले चलते हैं, इस तरीके से लें। I appreciate your point but my point is, मैं आपकी बात से तारीफ़ करता हूँ, मैं ओके हूँ, बट मेरा पॉइंट ये है, मैं आपकी बात की इज्जत करता हूँ लेकिन मेरा पॉइंट ये है। आप इस तरह की चीज़ें बोल सकते हैं। Okay, so viewers, this was all about G D and I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि यह मेरे मोरल को और बूस्टअप करेगा। Thank you so much for watching. जय हिंद।